ओम नमो भग्वते वाशुदेवाई नमह नमस्कार मित्रों आज के वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि मिथुन रासी वालों का आज का दिन यणी की 15 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाब होगा क्या-क्या पडिवर्तन होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुबह रंग, सुबह अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुने और आज माने का प्रयास करें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके बैबाहिक जीवन के बारे में मित्रों दामपत्य जीवन के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए शामानने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन आपके जीवन साथी से कोई ऐसी गलती हो जाएगी जिस गलती के वजह से आज के दिन आपको शरमिंदगी का सामना करना पड़ सकता है वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका श्यमे अच्छा बीतने वाला है आज से पहले अगर आपका कोई महत्वपुर्ण काम किसी भी कारण से अधूरा रह गया था पूरा नहीं हुआ था तो आज के दिन अपने उस काम को आप पूरा करने का प्रयास करें इस काम को करने में आपका भाग्य आपका पूरा साथ देगा आपका पूरा शपोर्ट करेगा इसके बाद है आपका स्वास्त तो स्वास्त के द्रिष्टी कौन से भी आपका शम है अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपका सबसे बरा सपना हकीकत में बदल सकता है लेकिन आज के दिन अपने उत्साह को आपको काबू में रखना होगा क्योंकि कभी कभी कुछ ऐसे हालात हो जाते हैं कि ज्यादा खुसी के वजह से पड़ेसानी का सामना करना पर सकता है इसलिए ज्यादा खुसी में ज्यादा उत्साहित होकर आप कुछ गलत काम बिलकुल भ आपका शम है अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन हो सकता है तो किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के शाथ आपका नोक जोक हो जाएगा आपका बहस हो जाएगा और इस वजह से आज के दिन आपका प्रेम शम्बंध कमजोर हो इसके बाद है आपका धन संपती तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शम है अच्छा बीतने वाला है आज के दिन आपके शामने में पैसे कमाने का मौका आपको बहुत जयादा मिलेगा अगर उस मौके को आप केच कर लेते हैं आपके शामने में जो भी मौका होगा उस मौके को आज के दिन अगर आप नहीं गवाते हैं तो फिर आने वाले वक्त में आपको कहीं भी कोई भी शमस्या नहीं होगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मेरून आज के दिन आपके लिए भाग्य साली अंक है पाँच यनी की फाइब इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बेहितर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामान्य है आज के दिन आप गौ माता की सेबा करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपका शमय शांदार हो जाएगा और कहीं कोई पणेशानी नहीं होगी तो इस वीडियो को आप लाइक कर दे हर जगा से यर कर दे धन्यवाद